लोगों कि कोशिश करते हैं कि आखिर लोगों क्या पसंद करते हैं पुरानी बस्ती इलाका माने जाते हैं उसक्योथ मैं हुआ इस बार चुनाओं में रामसुंदरदास महंत है कॉंग्रेस की तरफ से और भाजपा की तरफ से फिर से ब्रिज महान अगरवाल है क्या लगता है कैसा होगा मुकाबला अभी अभी से कहना तो बहुत बड़ी बात होगी गलत बात होगी लेकिना महंत जी कोई इस साइट से चुनाओं लड़वाने वाली बात जहां तक हम लोगों को ठीक नहीं लग रहा है महंत जी का एरिया जैजेपूर था वो जानगीर चापा जैसा भी था वो उनका एक पर्टूरर एरिया है उदा तो वो यह हैं भाई हमारे तो आदर्णी महांची वो धर्म गुरू है हिंदों के धर्म गुरू है लेकिन 35 साल में जो ब्रिजमोन का क्रेज जिसर बना हुआ है उसका एक तोड़ पाना मेरे क्याल से संभ़ो नहीं जीता मिछले 5 साल में काम कैसा लगा अब जटो अमारे वह बैचारा एक पार्शत बना है निर्दली पार्शत बढ़िया काम करा रहा है इस बार किसकी सरकार देखना पसंद करें आप कॉंग्रेस की भाजपा कांगरेस सरकार पांच साल में तो जो तकलिफ जो परिशानी होई है उसको देखते वह ऐसा तो पास घर्ष्टाचार हर पार्टियों होती है मैं उस दिन भी बोला था आज भी बोला हूं पंदा साल रमन सिंग की सरकार थी रमन सिंग जी की भट्चाचार उसमें हुआ बनिजबत इस पांच साल को अगर कंपेर करें तो पांच साल उस पंदा साल से ज्यादा तकलिफ देए लेकिन ना मैं आज तक किसी काम के लिए पुरानी बस्ति ये इलाका है शहर का मुख्ये एरिया माना जाता है यह हर कोई इस रस्ते से सकी एक दिन अक बार गुजरता ही है सडकों की स्तिती कैसी है इस तड़कों की सीजे आप देख रहे हैं दूल चे सराब हो रहे हैं इसली इस काम को जिस तरीकेश किया सकता था उसको यह लोग गलत तरीकेश कर रहे हैं अब यह आप एक घड़क खुद आ रहे हो उसमें तीन केबल डा रहे हो दो मैने बाद कोई पर एक केबल भस्त हुआ फिर आप खुरूआओंगे मतलब तोड़ना उथकना तोड़ना उठकना ये ठक परंपर बने अब इसमें कौन कुन कितना कमा रहा है कुन कितना प्राफिट हो रहा है हम नहीं जानते लेकिन बगर प्राफिट को कोई काम करता निया है चाहे वो मेंब हो चाहे पार संद तो